ज्ञान सुधा सक्सेस साथी, जो कि आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा राजस्थान का एक की एक पहल है, एक प्लेटफॉर्म है कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए, उसमें आपका स्वागत है। आइए आज हम केमिस्ट्री में NET JRF और JAM के कुछ क्वेश्चंस का आसानी से हल देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे है वो देख रहे हैं आपके, इसमें इन्होंने पूछा है एक कंपाउंड देकर, ये जो कंपाउंड है ये देकर ये पूछा है कि ये कंपाउंड क्या ये कायरल कंपाउंड है। दो ऑप्शन इसके हैं और दो ऑप्शन इसमें है कि ये ए कायरल कंपाउंड है। सबसे पहले जैसे ही हम इस एग्जाम्पल को देखते हैं तो ये देख लीजिए कि ये जो हिस्सा है जिसमें एक मिथाइल ग्रुप जो मोटे लाइन से दिखाया गया है और ये जो चार कार्बन मोटे लाइन से दिखाए गए हैं, ये इस पूरे तल से, जिस तल पर आप ये क्वेश्चन देख रहे हैं उस तल से उभर कर आपकी ओर आ रहा है ये हिस्सा, जबकि ये जो मिथाइल ग्रुप है यह तल से नीचे जा रहा है और उसके साथ ही ये जो एक दो तीन चार चार कार्बन है इसके साथ है जुड़े हुए, वो तल के नीचे नहीं है। तो उसका मतलब ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा एक दूसरे का प्रतिबिंब रूप नहीं है, तो सममिति इसमें है नहीं। तो ये जो यौगिक है ये कायरल है क्योंकि यह एक सिमेट्रिक कंपाउंड नहीं है। तो इसके जो दोनों <clears throat> जो ऑप्शंस हैं नंबर थ्री और नंबर फोर, ये दोनों इसमें लागू नहीं होंगे। तो अब हमें फोकस करना पड़ेगा नंबर वन और नंबर टू ऑप्शन के ऊपर जो इन्होंने दिया हुआ है। इन्होंने कहा है कि यौगिक कायरल है और ये पी संरूपण है या एम संरूपण है। तो पी और एन का मतलब ये आप देख लीजिए, P means plus, P L U S plus, M का मतलब है माइनस, और प्लस और माइनस से यहाँ क्या ताल्लुक है? प्लस का मतलब है कि जो स्पाइरल यौगिक है वह क्लॉकवाइज दिशा में है तो वो प्लस माना जाएगा, और वो एंटी क्लॉकवाइज दिशा में है तो उसको माइनस या एम माना जाएगा। आइए देखते हैं हमारा जो यौगिक है वो प्लस है या माइनस, या क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। तो जहाँ जो इसका तरीका ये है कि जो हिस्सा तल से उभरा हुआ है वहाँ से शुरू होते हैं और जो हिस्सा तल से नीचे है उसकी ओर हम आ, अपना जो लाइन है उसको घुमाते हुए जाते हैं। तो यहाँ से ये जो तल के ऊपर है वहाँ से हमने घुमाया, अपना लाइन स्टार्ट किया और जो तल से नीचे है वहाँ तक चले गए। तो ये देखते हैं कि मॉलिक्यूल के सारे सारे जब हम यहाँ गए एक स्प्रिंग की तरह ये मॉलिक्यूल है और स्पाइरल मॉलिक्यूल है। हम देख रहे हैं कि ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन है तो इसलिए ये पी संरूपण है। तो इसका आंसर वन होगा कि the compound is chiral and has P configuration. Let us look into the next question. जो सेकंड क्वेश्चन है उसमें देखिए कि दिया हुआ है निम्नलिखित यौगिकों के लिए नीचे दिए गए संरचनाओं में से सर्वाधिक स्थायी संरूपण है कौन सा। चार ऑप्शन हमको दिए हुए हैं, ये देखिए।
हमारे पास जो यौगिक है उसको हम ध्यान से देखते हैं। ये यौगिक दिया हुआ है, इसके अंदर जो ये तीन ग्रुप है मोटे लाइन से दिखाए गए हैं, तो ये तल से उभर के आए हुए हैं। देखिए ये तीन जो है उसी को हमने यहाँ पर लिखा है, यहाँ दिखाया गया है। तो ये तीनों जो ग्रुप्स हैं तल से ऊपर हैं और ये जो तीनों ग्रुप्स हैं वो साइक्लोहेक्सेन रिंग में जुड़े हुए हैं और साइक्लोहेक्सेन रिंग जो है वो चेयर कॉन्फॉर्मेशन या कुर्सी संरूपण में सबसे अधिक स्टेबल होता है। तो हमारे पास जो चार ऑप्शंस दिए हुए हैं उन चारों ऑप्शंस में कुर्सी संरूपण है। अब देखने वाली बात यह है कि वो कौन से संरूपण है जिसमें तीनों के तीनों मिथाइल ग्रुप्स तल से उभरे हुए हैं। तो अगर हम देखें तो एक ऑप्शन वन है जिसमें एक दो तीन वो तल से उभरे हुए हैं। देखिए एक दो तीन ये तीनों तल से उभरे हुए हैं, ये दोनों एक दूसरे के पास है और एक छोड़कर तीसरे पे एक और ग्रुप लगा हुआ है। देखिए दोनों आप आसपास हैं और एक कार्बन छोड़ के तीसरे पे मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो ऑप्शन वन हो सकता है। ऑप्शन टू में भी तीनों ग्रुप जो हैं तल से ऊपर हैं और ये दोनों ग्रुप जो हैं मिथाइल ग्रुप निकटवर्ती कार्बन पर हैं और एक कार्बन छोड़कर ये मिथाइल ग्रुप है, तो ये ऑप्शन भी हो सकता है। तीसरा ऑप्शन आप देखिए एक तल के ऊपर है और ये दोनों तल के नीचे हैं, तो ये ऑप्शन नहीं हो सकता क्योंकि इस जो कंपाउंड है उसके अनुसार तीनों जो मिथाइल ग्रुप्स हैं वो तल के ऊपर होने चाहिए। ठीक उसी प्रकार ये तल के ऊपर है, ये तल से नीचे है और ये तल से ऊपर है, तो एक जो तल से नीचे है इसके कारण ये ऑप्शन भी कैंसिल हो जाता है। बचा हुआ हमारे पास है option one and option three. आइए देखते हैं इन दोनों में से कौन सा सही बैठता है। और इसमें से इन्होंने पूछा है कि सबसे सर्वाधिक स्थायी संरूपण कौन सा है। तो सर्वाधिक स्थायी संरूपण ढूंढने के लिए आ, हम देखेंगे कि सबसे कम प्रतिकर्षण किसमें है, स्टेरिक प्रतिकर्षण यानी त्रिविम प्रतिकर्षण, त्रिविम बाधा जिसमें कम होगी, और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन जिसमें कम होगा वो सबसे स्थायी होगा। यहाँ ये दोनों जो ग्रुप्स हैं वो एक दूसरे के सीध में हैं, ग्रसित संरूपण है इन दोनों का आपस में, इक्लिप्स कॉन्फॉर्मेशन का रिलेशन है, इसलिए इन दोनों के अंदर त्रिविम बाधा अधिक होगी। और ये जो ग्रुप है मिथाइल ग्रुप इन दोनों में जुड़े हुए, इनके जो इलेक्ट्रॉन से बंधों के उनमें इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन भी हाई होगा। तो आ, हम जो नंबर थ्री वाला जो ऑप्शन हमारे पास दिया हुआ है उसमें देखिए कि कोई भी दो ग्रुप्स आपस में एक सीध पर नहीं है, इक्लिप्स कॉन्फॉर्मेशन या ग्रसित संरूपण में नहीं है, तो एक दूसरे की सीध में कोई भी ग्रुप नहीं है ऑप्शन नंबर तीन में, और जिससे कि इसमें स्टेरिक रिपल्शन या त्रिविम प्रतिकर्षण और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन प्रतिकर्षण जो बंधों के एक सीध में होने की वजह से उन बंधों के इलेक्ट्रॉन में जो प्रतिकर्षण होता है वो नंबर थ्री में सबसे कम है। नंबर टू और नंबर फोर कैंसिल इसलिए हुआ क्योंकि उसमें एक ग्रुप ऊपर है और दो ग्रुप तल से नीचे है, तो यहाँ दो ग्रुप तल से ऊपर है, एक तल से नीचे है, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो गए। और ये इसमें तीनों ग्रुप तल से ऊपर होने चाहिए, इन दोनों में से जो है कोई एक इसमें और इसमें से कोई एक हो सकता था, ये कैंसिल इसलिए है क्योंकि स्थायी नहीं है ये, ग्रसित संरूपण होने की वजह से इन दोनों जो समूह हैं, ये जो दो मिथाइल ग्रुप हैं इनमें रिपल्शन या प्रतिकर्षण ज़्यादा है, तो सर्वाधिक स्थायी होगा नंबर तीन, इसका आंसर है नंबर तीन। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए इन्होंने पूछा है the most stable product formed in the following reaction is. जो एक रिएक्शन हमको दिया हुआ है, ये इस रिएक्शन में एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड यानी लुईस एसिड के द्वारा एक रीअरेंजमेंट रिएक्शन पुनर्विन्यास अभिक्रिया की गई है। ये 10 कार्बन का एक कंपाउंड है, आप काउंट करके देख सकते हैं। ये पाँच सदस्यीय वाला है तो यानी पाँच ये हो गए, पाँच, उसके बाद छः, सात, आठ, नौ और ये दसवां कार्बन है। एक बार और देख लेते हैं अगर तसल्ली से आप देखना चाहें। ये पाँच कार्बन का रिंग है तो पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस, तो ये टोटल मिला के दस कार्बन है। और क्योंकि ये पुनर्विन्यास अभिक्रिया है तो इन सभी ऑप्शंस में टेन कार्बन्स हैं, दस कार्बन है। आ, आ, ये जो इन सभी में पहली नज़र में जो दिख रहा है आपको, आ, ये एडामेंटेन है। ये बहुत स्टेबल कंपाउंड है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कंपाउंड है क्योंकि इसका इंडस्ट्रियल यूज़ भी है और इसका मेडिसिनल यूज़ भी है। इसको स्पेक्ट्रोस्कोपी के स्टडी में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, पॉलीमर्स के इंडस्ट्री में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो एडामेंटेन से संबंधित क्वेश्चंस जो हैं वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते रहते हैं। लेकिन यदि एक न एक बार हम ये मान लें कि हमें एडामेंटेन का पता नहीं है तो पुनर्विन्यास ये हो रहा है पर आ, हर एक कंपाउंड पर compound there is there are ten carbon atoms, तो दस कार्बन एटम हर एक में है। तो इसमें से स्टेबल कौन सा होगा? इसमें तीन सदस्यीय एक वाला है, स्टेबल नहीं होगा क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा तनाव, बहुत ज़्यादा स्ट्रेन है। ये चार सदस्यीय वाला है, इसमें भी बहुत तनाव होगा। इसमें देखिए आप, ये पांच सदस्यीय वाला है, ये भी पांच सदस्यीय वाला है, और जो यहाँ पर ये नीचे देख रहे हैं आप, इस तरफ जो वलय हैं, ये छः सदस्यीय वलय इसमें से कोई भी नहीं है। एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच छः सदस्य वाला यहाँ पर है और ये इसके बीच में ब्रिज है। तो कुल मिलाकर ये जो मॉलिक्यूल है, ये जो मॉलिक्यूल है वो उतना स्थायी नहीं है जितना कि एडामेंटेन है, क्योंकि इसमें आप देखिए एक ये कुर्सी संरूपण है, सिक्स मेंबर्ड रिंग का, इसमें कुर्सी संरूपण नहीं है। ये एक दूसरा कुर्सी संरूपण है जो आप देख रहे हैं, ये कुर्सी संरूपण है, और एक पिछली तरफ जो है यहाँ से और यहाँ तक जो रिंग शुरू होती है ये वाली, वो भी कुर्सी संरूपण में तीन रिंग आपस में फ्यूज्ड हैं, जुड़े हुए हैं। तो एडामेंटेन इसका आंसर है, यानी ऑप्शन नंबर वन इसका उत्तर है, क्योंकि दूसरे जो है जितने भी यौगिक हैं वो उतने स्थायी नहीं हैं जितना कि इसका कॉन्फ़िगरेशन है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
इस वाले क्वेश्चन में हमको एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन दिया गया है। हमें पूछा गया है कि H N O three H two S O four H N O three H two O dilute nitric acid के ऑक्सीडेशन के द्वारा इस यौगिक से जो उत्पाद हमें प्राप्त होगा, क्या वो रेसिमिक मिक्सचर होगा, क्या वो मीज़ो होगा, क्या ये ऑप्टिकली एक्टिव डायस्टीरियोआइसोमर होगा या सिंगल एनांशियोमर होगा। देखिए, सबसे पहले तो हम इसमें जो पहला काम करेंगे वो है ऑक्सीडेशन का। हमें मालूम है सी एच ओ ग्रुप जो है वो सी ओ ओ एच में H N O three H two oxidation से कन्वर्ट हो जाता है, ऑक्सीडाइज हो जाता है। उसी प्रकार से ये C H two O H है वो भी सी ओ ओ एच में परिवर्तित हो जाता है। तो अब हम इस मॉलिक्यूल को देखते हैं। इस मॉलिक्यूल में हम देखेंगे कि इसमें दो कायरल कार्बन है, एक तो ये कायरल कार्बन है और एक ये कायरल कार्बन है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें जो पहला कायरल कार्बन है जो कि यहाँ पर है उसमें चार अलग-अलग समूह जुड़े हुए हैं, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। आप देख सकते हैं कि इसमें हाइड्रोजन हमने लिखा नहीं हुआ है, इन दोनों कार्बन पे एक एक हाइड्रोजन है और अगर हाइड्रोजन होता है तो इस कार्बन, इस वाले कार्बन जो हमारे पास है उसका, उसके ग्रुप्स देखते हैं, hydrogen, O H group, C O O H group और चौथा ग्रुप इतना बड़ा सा है। तो ये चारों ग्रुप एक दूसरे से अलग हैं, तो ये कार्बन जो है कायरल कार्बन है। दूसरा, हम दूसरे वाले कार्बन को देखते हैं, इस वाले कार्बन को, इसमें एक हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, फिर ओ एच है, सी ओ ओ एच है और जो चौथा ग्रुप इतना बड़ा है। तो दोनों कार्बन इसमें कायरल कार्बन हैं। एक और चीज़ जो हमें नज़र में आती है वो ये कि दोनों ही कार्बन में सारे जो समूह हैं वो एक समान है। कैसे? इसमें ओ एच, इसमें भी ओ एच, इसमें सी ओ ओ एच, इसमें भी सी ओ एच, यहाँ एक हाइड्रोजन जो नहीं लिखा हुआ है, इसमें भी एक हाइड्रोजन जो नहीं लिखा हुआ है। तो हमें मालूम है कि ऐसी स्थिति जो होती है वो मीज़ो में होती है, लेकिन मीज़ो में दोनों जो कायरल कार्बन होते हैं उनके एक समान सारे ग्रुप्स होते हैं, लेकिन ये देखने में मीज़ो तो नहीं लग रहा है। एक बात हमें यहाँ जानना ज़रूरी है, जो फिशर प्रोजेक्शन फार्मूला हमें, हम बनाते हैं स्टडी के लिए, मीज़ो आइसोमर के लिए, वो केवल इक्लिप्स्ड या ग्रसित संरूपण के लिए होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है STEREOCHEMISTRY को समझने के लिए। इक्लिप्स कॉन्फॉर्मेशन के द्वारा ही फिशर प्रोजेक्शन फार्मूले को लिखा जाता है और ये फिशर प्रोजेक्शन फार्मूला है। ये जो है इक्लिप्स कॉन्फॉर्मेशन इसलिए नहीं है क्योंकि आप देख सकते हैं कि जो ओ एच ग्रुप है वो तल से बाहर निकला हुआ है, तो ओ एच ग्रुप तल से नीचे गया हुआ है और तो ये ग्रसित संरूपण नहीं होता है। ग्रसित संरूपण के लिए हमें इस कार्बन कार्बन बंध जो कि सिंगल बॉन्ड है उसके चारों ओर 180 डिग्री का हमने अगर रोटेशन करा और आ, कैसे करा इसको आप अपने हाथ से पकड़ लें और इस बंध को घुमाएं, 180 डिग्री इसको रोटेट कर दें, तो आप पाएंगे जो ओ एच इधर है तल के नीचे, वो घूम कर यहाँ पर 180 डिग्री के घूर्णन के बाद, क्लॉकवाइज घूर्णन के बाद तल से ऊपर उभर कर आ जाता है और इस साइड आ जाता है और इस वाले OH के सीध में आके खड़ा हो जाता है। उसी तरह से जो ये OH तल, सी ओ एच तल पर था, 180 के घूर्णन के बाद इस तरफ तल के ऊपर ही आ जाता है और इसकी सीध में आके उपस्थित होता है। अब हम देखते हैं कि हमें ये जो कंपाउंड मिला है उससे हमें ग्रसित संरूपण जो प्राप्त होता है, इसमें ओ एच ओ एच के सीध में है, एच एच के समान सीध में है, सी ओ एच सी ओ एच के सीध में है। ये होता है मीजो आइसोमर। जब इसका हम फिशर प्रोजेक्शन फार्मूला बनाएंगे तो हम देखेंगे ओ एच के साथ हमने ओ एच को लिखा, एच के साथ हमने एच को लिखा, सी ओ एच के साथ के सीध में सी ओ एच को लिखा। तो इस तरह से हम ये पाते हैं कि ये जो मॉलिक्यूल अब फिशर प्रोजेक्शन में लिखा गया है, इसमें बहुत आसानी से हम बीच में अगर एक मिरर रखते हैं, दर्पण रखते हैं, तो एक हिस्सा दूसरे हिस्से का प्रतिबिंब रूप है और ये मीसो आइसोमर है। ये इसलिए इसमें जो ऑप्शन नंबर टू है वो इसका सही उत्तर है कि ऑप्टिकली इनएक्टिव इसलिए होगा क्योंकि ये जो उत्पाद है वो मीसो आइसोमर होगा। इनएंशियोमर देखिए यहाँ पर जो optically inactive as it is racemic mixture और यहाँ इनएंशियोमर, इनएंशियोमर मतलब जोड़े में से एक, दो जोड़े होते हैं, जोड़े एक भी प्रतिबिंब जो भी ऑप्टिकली कम, एक्टिव कंपाउंड होता है, प्रकाशिक सक्रिय होता है, उसका जो प्रतिबिंब रूप होता है उसको हम उसका इनएंशियोमर कहते हैं, प्रतिबिंब रूप कहते हैं। तो प्रतिबिंब रूप तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा, लेकिन ये ऑप्टिकली इनएक्टिव है क्योंकि ये मीजो है। ये आंसर सही नहीं है। सिंगल डायस्टीरियोआइसोमर जो है वो ऑप्टिकली एक्टिव है, लेकिन इसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी तो होगी नहीं। और इसमें रेसिमिक मिक्सचर इसलिए नहीं बनेगा क्योंकि रेसिमिक मिक्सचर बनने के लिए जो कार्बन कार्बन बंध का, का टूटना ज़रूरी होता है। यहाँ कार्बन कार्बन बंध टूटा नहीं है, बल्कि जुड़े हुए हालत में ही उसका ऑक्सीडेशन हुआ है। तो ये जो दो के अलावा एक, तीन और चार, ये तीनों ऑप्शंस रॉन्ग ऑप्शंस हैं और सिर्फ मीजो आइसोमर ही सही आइसोमर, सही ऑप्शन है इस आंसर का। आइए देखते हैं नेक्स्ट एग्जाम्पल। इसमें देख रहे हैं कि निम्नलिखित डाइनो का डील्स एल्डर अभिक्रिया के लिए अभिक्रियाशीलता का क्रम है। तो ये अभिक्रियाशीलता के क्रम को निर्धारित करने के लिए तीन हमें आइसोमर्स दिए गए हैं। पहले जान लेते हैं कि डीएल्स एल्डर रिएक्शन क्या है। इसमें एक डाइन लिया जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये डबल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड, दो डबल बॉन्ड है, एक अंतरीय डबल बॉन्ड है, दोनों के बीच में एक सिंगल बॉन्ड है। और ये डाइन जो है एक डाइनोफाइल जो कि ईन या डबल बॉन्ड है उसके साथ रिएक्शन करता है और ये पेरिसाइक्लिक रिएक्शन मैकेनिज्म होता है और इस तरह से इलेक्ट्रॉन्स का मूवमेंट होता है और ये पुराने द्विबंध सारे टूटते हैं, नया एक द्विबंध यहाँ बना है और यहाँ पर और यहाँ पर एक दो नए सिंगल बॉन्ड्स बने हैं जो कि ये दोनों सिंगल बॉन्ड्स नए सिंगल बॉन्ड हैं। और आप देख सकते हैं कि सबसे जो नोट करने वाली बात है इस रिएक्शन के के परिप्रेक्ष्य में वो ये कि सिंगल बॉन्ड के एक ही साइड में दोनों डबल बॉन्ड्स होंगे, यानी ये जो दोनों डबल बॉन्ड्स होंगे वो सिसॉइड रूप में होंगे, सिंगल बॉन्ड के एक ही तरफ होंगे। तो ये जो हमको यहाँ पर डाइंस दिए गए हैं, ये अगर एक ही तरफ इन दोनों डबल बॉन्ड का जो है सिंगल बॉन्ड के एक ही तरफ में घूर्णन करके इनको मोड़ के अगर लिया जाए तो क्या स्थिति होगी वो देखते हैं। देखिए सबसे ज़्यादा त्रिविम बाधा इसके अंदर है क्योंकि टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप है इसके अंदर। आप देख सकते हैं कि ये हमने डाइन वाला हिस्सा लिया और हमने दूसरे और तीसरे बॉन्ड में ये दो टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप लगाए। टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप में चार चार कार्बन हैं और इसमें खूब सारे सिंगल बॉन्ड्स हैं। तो ये दोनों ग्रुप जो अगर निकटवर्ती या पड़ोसी जो नेबरिंग कार्बन में इस तरह से जुड़े हुए होंगे तो इनके आपस में त्रिविम बाधा होगी, जगह की कमी होगी मॉलिक्यूल के अंदर, और इनके जो इतने सारे बंध हैं उन बंधों के इलेक्ट्रॉन्स भी आपस में प्रतिकर्षित होंगे। तो यदि सिसॉइड फॉर्म में इस सी वाले ऑप्शन को रखा जाता है, पेरिसाइक्लिक रिएक्शन यानी डीएल्स एल्डर रिएक्शन के लिए रखा जाता है, तो सी को इस अवस्था में आने में काफ़ी असुविधा होगी। तो अगर हम अभिक्रियाशीलता का क्रम जानना चाहते हैं, पूरे सभी का एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं है, हमको इसमें से एक सिरा चुन लेना चाहिए और अगर हम उसकी रिएक्टिविटी को फिक्स कर लेते हैं, हम फिर ढूंढेंगे कि कौन से ऑप्शन में उसकी उस की स्थिति है। जैसे कि हमने ये पाया कि जो सी जो ऑप्शन है इसकी अभिक्रियाशीलता सबसे कम इसलिए होगी क्योंकि उसे सिसॉइड फॉर्म में आने पर काफ़ी त्रिविम बाधा से जूझना पड़ेगा और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन से जूझना पड़ेगा, जो कि ये पसंद नहीं करेगा। इसीलिए यह ट्रांस फॉर्म में रहना पसंद करेगा और सिस फॉर्म में रहना उतना पसंद नहीं करेगा। अगर सिस फॉर्म में पसंद नहीं करेगा तो डीएल्स एल्डर रिएक्शन ये नहीं देगा, यानी इसकी अभिक्रियाशीलता सबसे कम होगी। अब देखते हैं इन चारों ऑप्शंस में सी की अभिक्रियाशीलता कहाँ सबसे कम है। सिर्फ यही एक जो सीरीज़ दी हुई है, क्रम दिया हुआ है जिसमें सी की अभिक्रियाशीलता सबसे कम है, यानी यही ऑप्शन सही है, बाकी सब में ऐसा नहीं है तो उनको हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। ये सही उत्तर है। आइए देखते हैं next question. Among the following the optically active compound is, ये जो निम्नलिखित दिए हुए हैं संरचनाएं, इन चारों में से कौन सा प्रकाशिक सक्रिय है, ध्रुव ध्रुवण घूर्णक यौगिक है, ऑप्टिकली एक्टिव है, उसको ढूंढते हैं। देखिए ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड होने के लिए दो बातें बहुत ज़रूरी हैं, एक तो वो सममित नहीं होना चाहिए और दूसरा वो उसका प्रतिबिंब रूप उस पर अध्यारोपित नहीं होना चाहिए। हम जैसे ही ऑप्शन नंबर वन को देखते हैं तो आराम से देख सकते हैं कि इसके बीचों बीच अगर हमने एक मिरर प्लेन डाला, यानी एक दर्पण हमने डाला इस मॉलिक्यूल के ठीक 50 परसेंट बीच में से निकाल के, तो एक हिस्सा दूसरे हिस्से का प्रतिबिंब रूप है, इसलिए ये ऑप्शन तो ऑप्टिकली एक्टिव यौगिक का नहीं होगा, प्रकाशिक सक्रिय या ध्रुव ध्रुवण ध्रुव घूर्णक यौगिक का एग्जाम्पल नहीं होगा। दूसरा जो है नंबर टू में देखिए, नंबर टू में अगर हम बीच में एक सेंटर में एक पॉइंट लेते हैं और उससे हम एक मिरर डालते हैं, इस दर्पण को डालते हैं, एक हिस्सा ये वाला हिस्सा इस वाले हिस्से का प्रतिबिंब रूप है, तो ये भी सममित यौगिक है और ये भी ऑप्टिकली एक्टिव प्रकाशिक सक्रिय या ध्रुव घूर्णक यौगिक नहीं होगा। तीसरे एग्जाम्पल को देखते हैं। तीसरे एग्जाम्पल में अगर बीच में हम एक बिंदु लगाते हैं, एकदम सेंटर के सेंटर में अगर हम इसमें एक पॉइंट लगाते हैं और एक तिरछा अगर लाइन हम ड्रॉ करते हैं, चलिए मैं आपको इसको इस प्रकार से दिखाती हूँ। अगर ये साइक्लोब्यूटेन है और एक इससे ऊपर मिथाइल ग्रुप है, एक मिथाइल ग्रुप ऊपर है, एक मिथाइल ग्रुप नीचे है, तो सेंटर से अगर हम लाइन डालें तो यहाँ से यहाँ तक बराबर के डिस्टेंस में मिथाइल ग्रुप इस जगह से अगर स्टार्ट होते हैं, ऑपोजिट दिशा में जाने पर समान दूरी पर समान ग्रुप हमें प्राप्त होंगे। तो इसमें सममितता का केंद्र, सेंटर ऑफ सिमेट्री है, तो ये यौगिक भी जो है वो ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। जो चौथा यौगिक हम देख रहे हैं वही इसका उत्तर है, क्योंकि ये तीनों तो नहीं होंगे तो चौथा इसका आंसर होगा। लेकिन इसका भी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे देती हूँ। आपको इसको देख के लगता होगा कि अगर हमने यहाँ पर एक एक्सिस लगाई और 180 डिग्री घुमाया तो इसमें सी टू एक्सिस तो है, लेकिन सी टू एक्सिस के होने के बावजूद मॉलिक्यूल ऑप्टिकली एक्टिव होता है, क्योंकि बहुत ज़रूरी है कि यह इसका जो मिरर इमेज, अगर सी टू एक्सिस है वो यह तय नहीं करता कि मॉलिक्यूल ऑप्टिकली एक्टिव होगा या नहीं। ऐसी स्थिति में ये बात तय करती है कि उसका जो उसका जो प्रतिबिंब रूप होगा वह उसके ऊपर अध्यारोपित होगा या नहीं। तो जब हम इसका प्रतिबिंब रूप बनाएंगे वो इसके ऊपर अध्यारोपित नहीं होगा, तो इसीलिए ये ऑप्टिकली एक्टिव है। तो इस कारण से भी आप नंबर फोर को आंसर लिखेंगे। तो दो चीज़ें हमने देखी हैं कि हमने इन तीनों को नेग्लेक्ट किया, इन दोनों तीनों को हमें पता पड़ा कि ये नेगेट हो रहे हैं, इन ये उत्तर नहीं है तो चौथा ही उत्तर है, और चौथा चौथा उत्तर उत्तर क्यों है उसका भी रीज़न मैंने आपको यहाँ बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हमें दिया गया है कि निम्नलिखित अभिक्रियाएं या अभिक्रिया जो वन ब्यूटीन उत्पाद प्रदान करती हैं। वन ब्यूटीन का नाम जब भी हमारे सामने आता है, यानी यहाँ पर वन ब्यूटीन और टू ब्यूटीन दोनों बन सकते हैं। देखिए एक, दो, तीन और चार, या तो ये टू ब्यूटीन बने या फिर ये वन ब्यूटीन बने, तो दोनों ऑप्शंस इसके अंदर हैं। तो हमने हमसे उन्होंने वन ब्यूटीन का ऑप्शन मांगा है, वन ब्यूटीन का ऑप्शन मांगा है तो उसका मतलब बहुत आ, सबसे जो पहले हमारे दिमाग में आती है वो है quaternary ammonium ion. Quaternary ammonium ion जो है वो बेस की उपस्थिति में हमेशा वन ब्यूटीन देगी, क्योंकि इसमें इतना बड़ा आकार है त्रिविम बाधा के कारण जो बेस है वो यहाँ के जो जो कम बाधित या जिसमें कम स्टेरिक हिंड्रेंस, कम त्रिविम बाधा है, उस वाले मिथाइल ग्रुप से एक हाइड्रोजन को आकर्षित करेगा ये बेस। और ये वाला बेस जो है इसके बड़े आकार के कारण पास वाले कार्बन यानी इस वाले कार्बन पर आकर प्रोटॉन निष्कासित नहीं कर सकता। हॉफमैन एलिमिनेशन का रूल है, ये आपने पढ़ा होगा। तो उसका मतलब जो हमारे पास वन ब्यूटीन उत्पाद प्रदान का की बात इन्होंने कही हुई है, तो ऑप्शन में हर हालत में सी तो होना ही चाहिए। तो हम देख रहे हैं कि जो नंबर थ्री और नंबर फोर है उसमें सी है, वन और टू को हमने खारिज कर दिया क्योंकि ये तो हो ही नहीं सकते। अब हम देखते हैं कि ए और इसमें दिया हुआ है ए और यहाँ दिया हुआ है डी। ए और डी में से कौन ऐसा होगा जो वन ब्यूटीन देगा और टू ब्यूटीन मेजर प्रोडक्ट के रूप में नहीं देगा। अब देखते हैं कि <clears throat> जो ऑप्शन ए है उसमें जो बी आर लगा हुआ है वह कार्बन नंबर वन पे लगा हुआ है और जो प्रोटॉन है जो यहाँ ये होना चाहिए था C two, C two proton पर ही टर्शरी ब्यूटॉक्साइड जो है वो यहाँ पर आके आक्रमण करेगा। सी वन पे बी आर जुड़ा हुआ है, सी टू के प्रोटॉन से प्रोटॉन पर टर्शरी ब्यूटॉक्साइड पीछे से आक्रमण करेगा और ये ब्रोमो ब्रोमो ग्रुप जो है वो निकल जाएगा। एलिमिनेशन का ये प्रोसेस है। तो इसमें हर हालत में सी वन और सी टू के बीच में ही डबल बॉन्ड बनेगा। ये सी टू है, सी वन नहीं है, इसको थोड़ा आप करेक्ट कर लीजिएगा। इसके अलावा हम जब हम ऑप्शन डी को देखते हैं तो ये जो ओ एच ग्रुप है एसिड की प्रेजेंस में ये O H group O H two plus के रूप में परिवर्तित हो जाएगा और निष्कासित हो जाएगा, जिसकी वजह से यहाँ पर एक कार्बोनियम आयन मध्यवर्ती बनेगा। ये जो कार्बोनियम आयन मध्यवर्ती है इसमें जो ऑप्शन है वो जो सी टू और सी थ्री के बीच में यानी टू ब्यूटीन के ब्यूटीन के उत्पाद के बनने का ऑप्शन सबसे ज़्यादा इसके अंदर होता है एलिमिनेशन रिएक्शन के द्वारा। तो इसका आंसर होगा आंसर नंबर थ्री जो कि यहाँ दिया दिया हुआ है, केवल ए और सी ऐसे होंगे जो वन ब्यूटीन उत्पाद देंगे। नेक्स्ट हम देख रहे हैं among the following compound that will have the highest rate for nucleophilic substitution through S N one mechanism. निम्नलिखित में से एस एन वन मैकेनिज्म की का दर सबसे ज़्यादा किसमें है? अब देखते हैं इसको ध्यान से, इस मॉलिक्यूल को हम देख रहे हैं कि इसमें जो लीविंग ग्रुप है, निष्कासित होने वाला समूह है, इन चारों में एक समान है। बड़ा सा एस्टर ग्रुप है जो यहाँ से निकलने वाला है, तो बड़ा ग्रुप इसमें से निकलने वाला है और रिएक्शन होने वाली है S N one. S N one में आप जानते हैं कि पहले एक कार्बोनियम आयन बनता है और उस कार्बोनियम आयन में जो है कार्बोनियम आयन मध्यवर्ती बनता है और कार्बोनियम आयन में त्रिविम बाधा चार बॉन्ड के तुलना में तीन बॉन्ड जब होते हैं तो उसमें ज़्यादा त्रिविम बाधा बहुत कम हो जाती है। यानी अगर अगर कोई कार्बन है और उसमें चार बॉन्ड्स जुड़े हुए हैं, एक बॉन्ड निकल जाता है, टूट कर हट जाता है, बाकी बचते हैं तीन और उसमें एक प्लस चार्ज आया है। ये है एस एन वन की क्रियाविधि का हिस्सा। तो इन चारों में अगर हमें ये मालूम है कि एस एन वन के पहले स्टेप में कार्बोनियम आयन बनता है तो किसको ज़रूरत होगी सबसे ज़्यादा कि एक ग्रुप बाहर निकल जाए, जहाँ धक्का मुक्की, जहाँ भीड़ भाड़ ज़्यादा है। तो आप देखें यहाँ एक मिथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है और यहाँ इस तरह से एक उससे भी बड़ा ग्रुप जुड़ा हुआ है। यहाँ एक जो हाइड्रोजन, एक मिथाइल ग्रुप को जोड़ा, जोड़ हटाकर एक और हाइड्रोजन को हटाकर एक और मिथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर tertiary butyl, tertiary butyl, tertiary butyl, तीन टर्शरी ब्यूटाइल ग्रुप्स जो हैं चौथे नंबर के मॉलिक्यूल में जुड़े हुए हैं। तो यहाँ पर ये वाला जो कार्बन है, ये जो कार्बन है, ये जो कार्बन है, ये वाला कार्बन है और ये जो टर्शरी ब्यूटाइल कार्बन है, ये वाला बॉन्ड कार्बन और ऑक्सीजन का टूटने वाला है। तो किसको ज़्यादा ज़रूरत होगी? यहाँ धक्का मुक्की बहुत ज़्यादा है, त्रिविम बाधा ज़्यादा है, तो इसको जल्दी होगी कि किसी तरह से बॉन्ड टूटे और इसको त्रिविम बाधा से मुक्ति मिले। और एस एन वन में हमेशा त्रिविम बाधा अधिक होने के कारण ही कार्बन के साथ बंध टूटता है, कार्बोनियम आयन मध्यवर्ती बनता है। तो आंसर होगा फोर। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है कि नीचे दी गई अभिक्रिया की ऊर्जा परिच्छेदिका में स्पीशीज़ ए किस स्थान के संगत होगी। तो हमको ये रिएक्शन दिया हुआ है। रिएक्शन बड़ा ही इजी रिएक्शन है, बहुत ही कॉमन रिएक्शन है। ये है Friedel Crafts acylation reaction, benzene का जो लुईस एसिड के साथ और एसाइल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करवाया गया है और ये हमको उत्पाद के रूप में मिला है। तो ये एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, प्रतिस्थापन अभिक्रिया है। और इसमें आप देख सकते हैं कि इलेक्ट्रोफिलिक प्रतिस्थापन अभिक्रिया में जो मध्यवर्ती बन रहा है वो ये है। हमें मालूम है कि मध्यवर्ती और मध्यवर्ती किस प्रकार का, जो कि अनुनादी, अनुनाद के द्वारा स्थायी है। ये आप देख सकते हैं जो डॉटेड लाइन लिखा हुआ, बनाया हुआ है, उसका मतलब ये जो बीच का जो प्लस चार्ज है इस तरह से है। ये जो बीच का जो प्लस चार्ज है वो इस प्रकार से दिखाया गया है। उसका मतलब ये है, ये हाइड्रोजन, ये सी ओ सी एच थ्री, उसका मतलब ये है जो प्लस चार्ज है एक दो तीन चार और पाँच, इन पाँच कार्बन में पूरी तरह से अनुनाद के द्वारा फैला हुआ है। तो ये एक स्थायी मध्यवर्ती है। स्थायी मध्यवर्ती का अर्थ है कि <clears throat> उसकी एनर्जी थोड़ी सी कम होगी। वैसे भी अभिक्रिया दो चरणों में पूरी होती है। एक चरण में जब रिएक्शन पूरा होता है तो उसमें सिर्फ पीक हाइट होते हैं, पीक होता है, और जब दो चरणों में पूरा होता है तो दो दो पीक्स के बीच में एक डिप होता है, एक ऊर्जा कूप होता है। तो ये जो मध्यवर्ती है वो हमेशा ऊर्जा कूप में स्थित होती है। हमें ये मालूम है जो शीर्ष है, पीक, जो पीक है एनर्जी प्रोफाइल डायग्राम का या ऊर्जा आरेख का, उस पीक पर संक्रमण अवस्था होती है और यहाँ पर मध्यवर्ती, और ये मध्यवर्ती है तो वो ऊर्जा कूप में ही होगी। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए? इसका आंसर होना चाहिए टू, क्योंकि ये वन लिखा है, ये टू लिखा है, ये वन लिखा है, ये टू लिखा है, ये थ्री लिखा है, ये फोर, तो टू पर ये होगा, टू इसका आंसर है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित साम्य रूप में संरूपी ए की उपेक्षा बी अधिक स्थायी होता है जब आर है। देखिए ये साइक्लोहेक्सेन दिया हुआ है और साइक्लोहेक्सेन का कुर्सी संरूपण स्थायी होता है। कुर्सी संरूपण में भी अगर प्रतिस्थापन जो है इक्वेटोरियल इक्वेटोरियल यानी उसमें ई पोजीशन पे हो तो वो ज़्यादा स्थायी होता है, क्योंकि जो इक्वेटोरियल समूह हैं वो जो रिंग से दूर की ओर फैले होते हैं। जो एक्सियल होता है, अक्षीय होता है, वो रिंग के पास होते हैं, इसलिए वो अस्थायित्व प्रदान करते हैं। अब हमें ये पूछा गया है कि इसमें से बी संरूपण जो कि जिसमें दोनों ग्रुप जो हैं इक्वेटोरियल हैं, तो वो किसमें स्थायी होगा। बहुत सिंपल है। देखिए मिथाइल ग्रुप में अगर क्लोरो और OME, ये तीनों जो ग्रुप्स हैं अगर वो अक्षीय या एक्सियल पोजीशन पे होंगे तो इसको अस्थाई कर देंगे। तो इन ये तीनों आंसर तो इसके होंगे नहीं। बचा हमारे पास फ्लोरो ग्रुप का आ, सवाल। तो फ्लोरो ग्रुप है तो वो स्थायी क्यों होगा? आइए हम देख लेते हैं क्यों होगा कि ये देखिए, अगर इसकी जगह अगर F लगा हुआ हो, आर की जगह F लगा हुआ हो, यही पूछा गया है, तो इसके ठीक इधर एक्सियल पोजीशन पे, एक्सियल पोजीशन पे हाइड्रोजन होगा, इस जगह पे हाइड्रोजन होगा, ठीक यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन होगा, इसके अलावा एक हाइड्रोजन यहाँ भी होगा और एक यहाँ भी होगा। लेकिन फ्लोरो की खासियत ये है, ये छोटा सम, छोटे आकार का समूह है, इलेक्ट्रोनेगेटिव बहुत ज़्यादा है, ये क्लोरो से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है और यह है हाइपर कॉन्जुगेशन यानी अति पर संयुग्मता, अति पर संयुग्मता के द्वारा कार्बन हाइड्रोजन बंध के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है। किस प्रकार से ये देखिए, ये यहाँ पर इलेक्ट्रॉन इन दोनों कार्बन के बीच में शिफ्ट हो जाएंगे और जो कार्बन और फ्लोरो के इलेक्ट्रॉन है ये अपनी ओर ले लेगा। तो किस प्रकार से इसका, इसकी दूसरी हाइपर कॉन्जुगेटिव संरचना या अति परसंयुग्मता की संरचना बनेगी, वो इस प्रकार से होगी। यहाँ हो जाएगा डबल बॉन्ड, फ्लोरो ने इलेक्ट्रॉन्स अपनी ओर ले लिए तो F माइनस और ये हाइड्रोजन जो होगा H plus के रूप में जुड़ा हुआ होगा। याद रखें कि ये आयोनाइजेशन नहीं है, ये इस मॉलिक्यूल के इतने पास होंगे कि इससे दूर नहीं जा सकेंगे। कुल मिला के ये जो हाइड्रोजन है वो यहाँ जुड़ा हुआ होगा और ये जो कार्बन हाइड्रोजन बंध के इलेक्ट्रॉन्स हैं ये दोनों कार्बन के बीच में शिफ्ट हो जाएंगे और ये कार्बन फ्लोरो के इलेक्ट्रॉन्स ये फ्लोरो ने अपनी ओर ले लिए। तो इस प्रकार से एक संरचना यहाँ बनेगी। उसी तरह से ये वाला जो फ्लोरो है वो भी इसी प्रकार से हाइपर कॉन्जुगेशन दिखाएगा। इसके अलावा एक आध और संरचनाएं बनाएंगी, कुल बनेंगी। कुल मिला के हमारा ये कहना है कि ये जो अति परसंयुग्मता या हाइपर कॉन्जुगेशन का की जो फिनोमेनन है वह क्लोरो, मिथाइल या OME ये तीनों समूह प्रदर्शित नहीं कर सकते। इसका अकेले अकेले का कैपेसिटी है कि क्षमता है कि ये हाइपर कॉन्जुगेशन के द्वारा एक्सियल पोजीशन में एक्स्ट्रा स्टेबिलिटी प्राप्त करता है। तो इसीलिए इसका उत्तर होगा नंबर दो फ्लोरो। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये ए और बी के बीच में क्या संबंध है। हमारे पास दो ये स्ट्रक्चर्स दिए हुए हैं, इनके बीच में क्या संबंध है। पहला है कि होमोमर यानी समरूप, समरूप ये किसी भी हालत में नहीं है। कैसे? क्योंकि देखिए ये ट्रांस में दोनों हाइड्रोजन है, ये तो चलो सही बात है, लेकिन ये इक्वेटोरियल सी एच थ्री है और ये एक्सियल सी एच थ्री है, जो कि एक दूसरे के समान नहीं है। तो पहला ऑप्शन नहीं है। दूसरा आ, दूसरा ऑप्शन में देखिए ये दोनों इनैंशियोमर है। इनैंशियोमर मतलब एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप हैं, तो यानी अगर बीच में हम मिरर या दर्पण रखते हैं तो हम देखेंगे कि ये किसी भी हालत में एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप नहीं होंगे। चाहे आप इस स्ट्रक्चर को यहाँ नीचे लगा के रख लीजिए, ऐसे प्रतिबिंब लगाइए, चाहे किसी भी प्रकार से लगाइए, ये दोनों एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप नहीं होंगे। उसकी वजह भी वही है कि ये इक्वेटोरियल है और ये एक्सियल है। प्रतिबिंब के रूप में ये दोनों के दोनों इक्वेटोरियल या दोनों के दोनों एक्सियल होने चाहिए, जो कि कंडीशन इनमें नहीं है। तो दूसरा जो है वो भी कैंसिल हुआ, दो कैंसिल हो गए। जो तीसरा है वो है डायस्टीरियो आइसोमर और चौथा है कॉन्फॉर्मर्स। देखिए कॉन्फॉर्मर्स या संरूपी जो हैं एक दूसरे में बंध को बिना तोड़े एक दूसरे में परिवर्तित हो जाने चाहिए, या हम इसमें कुछ ट्विस्ट करें या इसको घूर्णित करें तो एक आइसोमर दूसरे आइसोमर में परिवर्तित हो जाना चाहिए। लेकिन हम ये देखते हैं कि जो आइसोमर ए है वो आइसोमर बी में तभी परिवर्तित हो सकता है जब हम सी एच थ्री को तोड़ें, सी एच को तोड़ें और आपस में इनकी पोजीशन को एक्सचेंज करें। तो इनको एक दूसरे में परिवर्तित तब तक नहीं किया जा सकता जब तक बंधों को हम तोड़ नहीं सकते। तो ये लास्ट जो ऑप्शन है संरूपी का वो भी नहीं है। अप्रतिबिंब बी त्रिविम समावयव डायस्टीरियो आइसोमर, यानी ऐसे ऑप्टिकल आइसोमर, ऐसे स्टीरियो आइसोमर जो एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप नहीं है। ये बात एकदम सही है क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के प्रतिबिंब रूप नहीं है, वो तो हमने देख ही लिया है, और परंतु ये एक दूसरे के समावयव तो हैं ही, स्टीरियो आइसोमर हैं। तो इसका ऑप्शन होगा, आंसर होगा three diastereo isomer. Next question देखते हैं। देखिए इस में लिखा हुआ है कि निम्नलिखित अणु का सर्वाधिक स्थायी संरूपण क्या है। तो ये देखिए साइक्लो हेक्सेन का एक डेरिवेटिव है यहाँ पर और एक कार्बन पे है डबल बॉन्ड, और इसमें ये जो ती, तीसरा और चौथा ये जो ऑप्शन है हम उसको सिरे से पहले खारिज कर देते हैं क्योंकि ये दोनों जो है वो बोट कॉन्फॉर्मेशन में नहीं है, ट्विस्ट कॉन्फॉर्मेशन में है ये, सॉरी चेयर कॉन्फॉर्मेशन में नहीं है, ये बोट बोट या ट्विस्ट बोट दिखाया हुआ है, तो वो ज़्यादा स्थायी नहीं होता कुर्सी संरूपण के तुलना में। तो हमने इन दोनों को कैंसिल किया, किसे, थ्री को और फोर को, क्योंकि ये नौका संरूपण या जो ट्विस्ट बोट संरूपण है। तो ऑप्शन वन और टू में से हो सकता है। अब आप देखें कि यहाँ एक हिच है। हम हम अधिकतर ये कहते हैं कि जो बड़ा समूह है वह इक्वेटोरियल में हो तो वलय से के अक्ष से दूर होगा तो ज़्यादा स्थायी होगा। लेकिन यहाँ पर, यहाँ इक्वेटोरियल पोजीशन पे जो आप देख सकते हैं एक बड़ा सा समूह है जिसमें डब, डबल बॉन्ड भी है। डबल बॉन्ड यानी पाई बंध है, पाई बंध के इलेक्ट्रॉन्स होते हैं अपने, जो कि सिग्मा बंध की तुलना में कम प्रबलता से बंधे हुए होते हैं। अगर उसी के पास इक्वेटोरियल पोजीशन में एम ई ग्रुप हो, मिथाइल ग्रुप हो, तो ये इस ग्रुप के बाकी सदस्यों के पास भी आ जाता है। इसके मिथाइल ग्रुप के इलेक्ट्रॉन्स और इस पूरे समूह के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो कि इक्वेटोरियल पोजीशन पे हैं, वो आपस में एक दूसरे से टकराव की स्थिति में आते हैं, प्रतिकर्षण की स्थिति में आते हैं। जबकि अगर मिथाइल ग्रुप एक्सियल पोजीशन पे है, क्योंकि देखिए ये इसके साथ निकटवर्ती कार्बन पे ही जुड़ा हुआ है, तो अगर एक्सियल पोजीशन पे है तो इस पूरे जो बड़े समूह, बड़े आकार के समूह और इसके इलेक्ट्रॉन्स के हुजूम से ये जो मिथाइल ग्रुप है वह दूर हो जाएगा, तो इनके बीच में रिपल्शन नहीं होगी। इसीलिए यहाँ पर मिथाइल ग्रुप एक्सियल होते हुए भी, एक्सियल होते हुए भी स्थायित्व प्रदान करता है, क्योंकि इक्वेटोरियल के अवस्था में इनके बीच में प्रतिकर्षण, त्रिविम प्रतिकर्षण, त्रिविम बाधा, स्टेरिक रिपल्शन और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन इसमें होगा, तो ये भी कैंसल्ड है। बचा two, so this is the right answer. Let's see the next question. Okay, we are up. तो आज के इन सभी क्वेश्चंस के लिए आप एक बार रिवाइज करके देख लीजिएगा। बहुत आसानी से आप देख सकते हैं कि आप STEREOCHEMISTRY के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। Thank you for being with me.